आज हम जम्मू के अनंतनाग जिले में स्थित बाबा बर्फानी यानी कि amarnath yatra की बात करने जा रहे हैं। अगर आप यह amarnath yatra जाने की योजना बना रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि amarnath yatra कैसे करना है, amarnath yatra करने के लिए आपको कितना पैदल चलना पड़ेगा, amarnath yatra में जाने के लिए आपको रुकने के लिए क्या-क्या व्यवस्था है तथा खाने पीने की क्या-क्या सुविधाएं हैं, amarnath yatra शुरू कब से होती है और क्या आपको registration लगेगा, यह सारी चीज़ों की जानकारी मैं आपको बताऊंगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि amarnath yatra करने के लिए आपको प्रति व्यक्ति कुल कितना खर्च लगने वाला है। और दोस्तों, आपको यह भी दावा करता हूं कि अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो इस वीडियो को देखने के पश्चात आपको किसी और दूसरे वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको जम्मू से यात्रा प्रारंभ करके amarnath yatra करते हुए वापस जम्मू तक कैसे आना है और किन-किन चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा, कैसे आपकी सारी चीज़ों का बंदोबस्त होगा और हर एक इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो बने रहिए इस वीडियो में, एक एक करके सारी बातों को मैं विस्तार पूर्वक वर्णन दूंगा। तो बिना विलंब किए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपको amarnath yatra कैसे करना है। तो आप जिस भी शहर या जिस भी राज्य में रह रहे हैं, सबसे पहले आप अपनी ट्रेन की टिकट निकालकर जम्मू तवी रेलवे स्टेशन के लिए या उधमपुर भी आ सकते हैं, या आप चाहे तो श्रीनगर भी आ सकते हैं। अगर आप फ्लाइट से आना चाहते हैं तो आपको दो एयरपोर्ट पड़ेंगे, पहला जम्मू तवी का एयरपोर्ट और दूसरा श्रीनगर का एयरपोर्ट। चलिए अब बात करते हैं ट्रेन वालों की। तो यहाँ पर सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन है जम्मू तवी। हालांकि जम्मू से आगे उधमपुर पड़ता है, परंतु उधमपुर नहीं जाना है क्योंकि वहाँ पर फैसिलिटीज़ ज़्यादा नहीं मिलेगी। जम्मू तवी में आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप बाय ट्रेन आते हैं तो जम्मू तवी रेलवे स्टेशन उतरकर ऑटो पकड़िए, 10 मिनट की दूरी है भगवती नगर की, तो टैक्सी वाला आपसे 40 से 50 रुपये चार्ज करेगा और आपको भगवती नगर छोड़ देगा। आप उसको बोलिए कि भगवती नगर यात्री कैंप ड्रॉप करे। amarnath yatra शुरू होती है जून के एंड में और यह लगभग 2 महीनों की यात्रा होती है। और जब तक की यात्रा की घोषणा की जाती है उस दरमियान से यात्रा खत्म होने तक खाने का पूरी तरह से बंदोबस्त किया जाता है। तो यहाँ पर आपको खाना खाने का बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। जम्मू तवी जिस रेलवे स्टेशन में उतरेंगे उस स्टेशन से लेकर बाबा बर्फानी की गुफा तक हर जगह खाने के स्टॉल आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, हम भगवती नगर यात्री कैंप पर पहुंच चुके हैं।
यहाँ पर आपको बड़े-बड़े हॉल देखने के लिए मिलेंगे। अगर वहाँ पर रात में पहुँच रहे हैं तो उस दिन आपको वहाँ पर आराम करना है। भगवती नगर यात्री कैंप में गद्दे मिल जाएंगे, उसका नॉमिनल चार्ज लिया जाएगा 50 से 100 रुपए के बीच में। अगर आपके साथ कीमती सामान है तो उसे रखने के लिए यहाँ पर आपको लॉकर सुविधा भी मिल जाती है। यहाँ पर आप अपने सामान रख सकते हैं। भगवती नगर से बालटाल हो या पहलगाम, यह दोनों मार्ग के लिए सुबह 5 बजे बस है, लेकिन इस बस की टिकट आपको पहले ही निकाल लेनी है। यानी जिस दिन आप भगवती नगर कैंप पहुंचेंगे उसी दिन पहले आपको टिकट निकालनी है, बाकी के काम आपको बाद में करने हैं। जम्मू से पहलगाम की दूरी 240 किलोमीटर पड़ती है। बस से यात्रा करने के लिए आपको 7 से 8 घंटे लगेंगे और प्रति व्यक्ति बस का किराया 600 से 700 रुपये तक का होगा। अगर मैं बात करूं दूसरे मार्ग वाली यानी कि बालटाल की, तो भगवती नगर से बालटाल की दूरी 360 किलोमीटर पड़ती है और यात्रा करने के लिए आपको लगभग लगेंगे 13 से 14 घंटे और वही बस का किराया होगा 800 से 1000 रुपए के बीच। तो दोस्तों इन दोनों जगह अगर आपको पर्सनल कैब से जाना है तो यहाँ पर उसकी भी सुविधा उपलब्ध है। पर्सनल कैब से आपको यहाँ पर गाड़ियों के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो दोस्तों अभी हम बालटाल या पहलगाम पहुँच चुके हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पहलगाम वालों की। दोस्तों आप सुबह 5 बजे निकलेंगे तो जायज़ ही है कि आप शाम को या रात तक पहलगाम पहुंचेंगे। तो यहाँ पर टेंट बने हुए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, इस टेंट का किराया देकर आप यहाँ पर रुक सकते हैं। खाने पीने के लिए यहाँ पर निःशुल्क लंगर चलते हैं। अगले दिन अर्ली मॉर्निंग आपको शेयरिंग टैक्सी मिलेगी और यह आपको लेकर जाएगी चंदनवाड़ी तक, जो कि 16 किलोमीटर दूर है। पहलगाम से चंदनवाड़ी आपको जाना है टैक्सी के द्वारा, जो कि टैक्सी आपको 1 से 1.5 घंटे में चंदनवाड़ी पहुंचा देंगी। और यही चंदनवाड़ी वह स्थान है जहां से आपकी पैदल यात्रा शुरू हो जाती है बाबा अमरनाथ के लिए। और यह चंदनवाड़ी से लेकर बाबा बर्फानी की जो दूरी है वो लगभग 32 किलोमीटर की है और 32 किलोमीटर की ट्रैकिंग आपको दोस्तों यहाँ पर करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपको 2 दिन लगने वाले हैं। तो दोस्तों यह ट्रैकिंग आप सुबह शुरू कीजिए, जैसे ही 12 किलोमीटर चलेंगे पहला पड़ाव आपको मिलेगा शेषनाग। यहाँ पर आपको कैंप देखने के लिए मिलेंगे और लंगर भी मिलेगा। तो यहाँ पर विश्राम कर लीजिए और अगली सुबह वापस शेषनाग से पंचतरणी के लिए यात्रा शुरू कीजिए। दोस्तों पंचतरणी की यह जो यात्रा है ये 14 किलोमीटर की होंगी और यह पंचतरणी ही दूसरा पड़ाव है। दोस्तों आप यहाँ पंचतरणी में रुककर खाना खाकर आप 6 किलोमीटर की सेम डे यात्रा कर सकते हैं और रात तक
बाबा बर्फानी के पास पहुंच जाएंगे।
पहुंचते ही आप बाबा बर्फानी के दर्शन कीजिए, रात भर वहीं रुकिए, अगले दिन सुबह उठकर फिर दर्शन कीजिए और फिर पहलगाम या बालटाल वाले मार्ग से आप वापस हो सकते हैं। अब बात करते हैं बालटाल से जाने वालों की। बालटाल में भी सेम व्यवस्था है रुकने और खाने की।
तो आप यहाँ पर भी सारी चीज़ें कर सकते हैं और अगले दिन आप बालटाल से बाबा अमरनाथ की गुफा तक पहुँच सकते हैं, क्योंकि इसमें जो ट्रैकिंग है वह मात्र चौदह किलोमीटर की ही है और यह चौदह किलोमीटर की ट्रैकिंग एक दिन में की जा सकती है। अब दोस्तों यहाँ पर प्रश्न आता है कि आप कौन से रास्ते का चयन करें। अगर आप पहलगाम वाले रास्ते से जाते हैं तो आपको बत्तीस किलोमीटर जाना पड़ेगा और अगर आप बालटाल वाले रास्ते से जाते हैं तो आपको मात्र चौदह किलोमीटर चलना पड़ेगा। ऐसे में आप सोचेंगे कि आप बालटाल वाले मार्ग से ही जाएंगे, पर दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि बालटाल वाला जो रास्ता है यह काफ़ी चढ़ाई वाला रास्ता है, ये इतना आसान नहीं है। यहाँ पर हर दस कदम में आपकी सांसें फूल जाएगी और आपको रुक रुक कर चलना पड़ेगा। और पहलगाम वाले रास्ते की बात करें तो यहाँ पर नॉर्मल चढ़ाई है, ज़्यादा चढ़ाई नहीं है। आप आराम से धीरे धीरे बाबा बर्फानी के नारे लगाते हुए जा सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी लोग भी मिलेंगे और अगर आप पैदल नहीं चलना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर घोड़े खच्चर और पालकी भी देखने को मिलेगी। और दोस्तों यहाँ पर घोड़े खच्चर का जो चार्ज होने वाला है वो छः से सात हज़ार होने वाला है, या फिर समय के अनुसार ये वेरिएबल भी हो सकता है। इन सब के अलावा एक और ऑप्शन है जो अमरनाथ श्राइन बोर्ड के द्वारा चलाया जाता है, वह है हेलीपैड का। और आपको अगर हेलीपैड से जाना है तो स्क्रीन पर दिख रही इस वेबसाइट पर जाकर आपको पहले ही अपनी हेलीपैड की ऑनलाइन बुकिंग कर लेनी है, या फिर अगर आप चाहे तो स्क्रीन पर दिख रहे नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप मैसेज करके आप अपनी हेलीकॉप्टर की टिकट भी बुक करवा सकते हैं। चलिए, सबसे बड़ा प्रश्न आता है इस यात्रा को करने के लिए कि क्या मुझे registration करवाना पड़ेगा, क्या फिटनेस सर्टिफिकेट निकलवाना पड़ेगा और क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी होंगी। यह जो वेबसाइट आपको दिख रही है, इस वेबसाइट में जाकर आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिए यात्रा करने से पहले। इसका कारण यह है कि इस वेबसाइट में आपको यात्रा से जुड़े हर एक अपडेट मिलेंगे और यहाँ पर आपका registration भी हो जाएगा। सो आर एफ आई डी, जिसका फुल फॉर्म है रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टाइम, जो आपको एक टैग मिलेगा, एक प्रकार से यह आपका एक registration है कि आप किस लोकेशन पर पहुंचे हैं, आपका डिटेल उस टैग में पूरा रहेगा। इसमें आप कितने बजे निकले, कितने तारीख को निकले, यह सारी जानकारी इस कार्ड पर मौजूद होगी और यह टैग आपको Jammu railway station, Udhampur railway station और श्रीनगर एयरपोर्ट से भी मिल सकता है। आप यहाँ पर जाकर इंस्टेंट भी टैग बनवा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको मेडिकल सर्टिफिकेट मांगेंगे तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट निकलवा कर इसे लेकर जाना होगा। साथ में यात्रा के पहले आपको अपना registration भी करवाना होगा जो कि ऑनलाइन होता है। तो आप एक बार वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कीजिएगा और जो भी amarnath yatra से लेकर जो भी इस वर्ष के अपडेट है उसे आपको फॉलो करना होगा।
और इसके बाद भी अगर आपको registration करने में कोई भी दिक्कत आती है तो स्क्रीन पर दिख रहे नंबर पर आप व्हाट्सअप कॉल या व्हाट्सअप मैसेज कीजिए, इनके द्वारा आपका registration करवा दिया जाएगा। तो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि बड़े सामान की समस्या हमेशा होती है। तो दोस्तों पहलगाम और बालटाल दोनों ही जगह पर होटल भी अवेलेबल है और क्लॉक रूम भी अवेलेबल है। तो जो क्लॉक रूम है उसका चार्ज होता है पचास रुपये पर डे, ये नॉमिनल चार्ज है। तो इस क्लॉक रूम में आप अपने बड़े सामान रखकर एक छोटा सा कॉलेज बैग, साइड बैग लेकर amarnath yatra कर सकते हैं और बाबा बर्फानी के दर्शन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अंतिम बात करते हैं इस यात्रा को करने के लिए आपका कुल खर्चा कितना लगने वाला है। तो दोस्तों अगर आप बाय ट्रेन से यात्रा करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ ट्रेन और बस का ही खर्चा लगेगा, क्योंकि खाने पीने का खर्चा तो आपको कहीं पर भी लगने वाला नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर निःशुल्क लंगर चलाए जाते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर आपका सात से साढ़े सात हज़ार के अंदर पूरा ट्रिप निपट जाएगा। अगर आप घोड़े खच्चर या पालकी या हेलीपैड की सुविधा लेते हैं तो भाई उसका चार्जेस आपको अलग से जोड़ना पड़ेगा। बाबा अमरनाथ के दर्शन के लिए अगर आप पहलगाम वाले मार्ग से जाते हैं तो आपको सात से आठ दिन का पूरा प्रोग्राम बनाना पड़ेगा। अगर आप बालटाल वाले मार्ग से जाते हैं तो आपका जो प्रोग्राम है वो पाँच से छः दिन का मैक्सिमम बनेगा। तो उस हिसाब से आपका जो भी प्रोग्राम है वो डिसाइड करके अपनी टिकट करके निकल जाइए बाबा अमरनाथ के दर्शन के लिए। तो यह था संपूर्ण विश्लेषण कि आपको बाबा अमरनाथ यात्रा कैसे करनी है। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके प्रश्नों के उत्तर देने की पूरी कोशिश करूंगा। और इसके अलावा आप अगली वीडियो किस जगह की देखना चाहते हैं आप मुझे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल में अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए ऐसे ही नए-नए इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहें। तो मिलते हैं ऐसे ही नई इंफॉर्मेटिव जानकारी के साथ अगली वीडियो में।